नमस्कार दोस्तों एक बर फिर से आप सभी दोस्तों का सौगत करते हैं आपके ही अपने यूटूब चैनल हराई न्यूज पर दिन भर की बड़ी खबरें मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं जहाँ पर एक एक करके तमाम बहुत बड़ी खबरें मुख् हमारी यूटूब चैनल पर ना है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके पास में ही बने बेल के आइकन को जरू दबाईएगा और अगर आप लोगों को आके ये वीडियो पसंद आए तो एक प्यार वरा लाइक वीडियो को जरूर कीजेगा पहली बड़ी खबर आप राज विभाग के अधिकारियों ने सोलन इस्थित अडानी विल्मर कंपनी की कैरिंग एंड फॉर्वर्ड इकाय का निरिच्छड किया मीडिया रिपोर्टों के अनुसार जियस्टी अधिकारियों ने जियस्टी उलंगन के आरोपों को लेकर के अडानी विल्मर के कारयाल तब हुई है जब यहाँ पर कॉंग्रेस के नेता राहुल गांथी ने हाल ही में संसद में सत्ता रुड भाजपा पर अडानी सम्हू के साथ में घनिष्ट संबंध होने का आरोप लगाया और हिंडन बर्ग रिपोर्ट के बासे लगातार यहाँ पर अडानी सम्हू मुस्किल खबर आप लोगों को दोस्तों बताते चलें फिल्म पठान केवल भारत ही नहीं वर्डवाइड बॉक्स आफिस पर भी धमाल मचा रही है फिल्म ने अब तक यहाँ पर वर्डवाइड 865 करोण का आकड़ा पार कर लिया है और वहीं फिल्म की सफलता को लेकर के देश के प लाग में पठान के सोज हाउस फुल जा रहे हैं इस बात का जिक्र करते हुए प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने फिल्म की जम करके तारिफ की है देख सकते हैं पियम मोधी ने जम करके की है फिल्म पठान की तारिफ इसके साथ ही एक और बड़ी खबर की तरफ चलते हैं चुनाव को लेकर के एक बड़ा सर्वे आया है महराश्टर में बीजेपी को लगेगा जोर का जटका यूपीए को 2024 में 2019 के मुकाबले मिल सकती हैं 6 गुना ज्यादा सीटें जी हाँ दोस्तों अपडेट बताते चलें लोग सभा चुनाव 2024 के लिए सभी पार्टिया मिशन मोड में आ गई है इस बीज दोज़ार चुनाव को लेकर के एक नया सर्वे सामने आया है जिसमें कॉंग्रेस के लिए महराश्टर से अच्छी खबर है सर्वे के मुताबिक कॉ बताते चले सी वोटर और इंडिया टुडे ने हाल ही में एक सर्वे किया था जिसमें लोग सभा चुनाव को लेकर के देश की जनता का मूड भापा गया इस सर्वे के मुताबिक लोग सभा चुना होने पर महराश्टर में यूपिये को 34 सीटे मिलने का अनुमाल लगाया ग उस खबरी है तो वहीं बीजेपी के लिए टेंशन बढ़ाने वाला सर्वे है महराश्टर में लोग सभा की कुल 48 सीटे हैं बताते चलें 2019 की तुल्ला में 2024 के समी करण बेलकुल ही बदले हुए नेजर आ रहे हैं क्योंकि सिवसेना 2019 के लोग सभा चुनाव में एंडिये के स लेकिन अब यहां पर सिवसेना ये उपिये का हिस्सा बन चुकी है और ये सर्वे भाजपा की नींद उड़ाने के लिए काफी है इसके साथ ही दोस्तो एक और बड़ी खबर की तरफ चलते हैं अडानी के मसले पर यूद कॉंग्रेस आज सडकों पर उतरी है दिल्ली में पर बेरोजगारी महेंगाई और अन्य मुद्दो को लेकर के केंदर सरकार के खिलाब महिला कॉंग्रेस के सदसे उन्हें यहां पर धरना दिया है तो यहां पर दोस्तों देख सकते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी अडानी के मुद्दे पर बेरोजगारी का मुद्दा हो या फ कि टीमसी दिया है 48 घंटे का अल्टिमेटम क्या कुछ है पूरा मामला खबर बताते चलें पश्यम बंगाल के बजट सत्र के पहले दिन टीमसी ने उत्तर बंगाल को अलग राज बनाय जाने की मांग को लेकर के बीजेपी से अपना रुक इसपश्ट करने को कहा है टीमसी ने बंगाल के विभाजन के खिला विधान सभा में प्रस्ताव लाने की घोशना की है उत्तर बंगाल के विकास मंत्री उधियन गुहा ने राज्य के बटवारे पर अपना साफ रुक बताने को लेकर के बीजेपी को 48 घंटे का अल्टिमेटम दिया है उन्होंने बीजेपी पर बंगाल के लोगों के साथ डबल केम खेलने का आरोप लगाया है टीमसी का आरोप है कि इस मांग के पीछे बीजेपी के ही नेता है और वहाँ लोग पश्यम बंगाल को तोड़ने की कोशिस कर रहे हैं लेकिन इस साजिस को किसी भी कीमत पर कामयाब नहीं होने दिया यह यहाँ पर टीमसी की तरफ से बयान आया है एक और अपडेट की तरह बढ़ते हैं कॉंग्रेस के अध्यच मलिका अर्जुन खडगे ने कहा एंकरों को खरीद लेती है सरकार अपडेट बताते चलें उन्होंने केंदर सरकार पर निसाना साधते हुए मीडिया का भी और अपडेट किया है भड़कते हुए दरासल दोस्तों पहले आप लोगों को बताते चलें कि कॉंग्रेस के अध्यच ने क्या कुछ कहा है कॉंग्रेस के अध्यच मलिका अर्जुन खडगे ने कहा है कि समिधान में सभी को सवाल पूछने की आजादी दी गई है उन्होंन दूसरे दिन ही हटा दिया जाता है या फिर सरकार उसे खरीद लेती है और कॉंग्रेस अध्यच के इसी बयान पर एंकर रूबी का लियाकत भड़क गई उन्होंने ट्विट किया अपने फायदे के लिए संसच जैसी पवित्र जगह से अनरगल बयान कैसे दे सकते हैं खड़गे जी रूबी का लियाकत ने आगे कहा है कि एक पाई किसी की ली होगी तो छोड़ दूंगी नौकरी और इसी बयान पर रूबी का लियाकत को सोचल मीडिया पर लोगों ने जम करके ट्रोल किया इसके साथ ही दोस्तो एक और बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें बीजेपी के पुर्वसांसाद सुबर्वनयम स्वामी ने कहा प्रधान मंत्री मोधी को अडानी समहू की सभी संपत्तियों का राष्ट्रिय करण करना चाहिए अपडेट की तरफ बढ़ते हैं पुर्व केंद्रिया मंत्री और भाजपा के वरिष्ट नेता सुबर्वनयम स्वामी ने कहाए कि वह चाहते हैं कि अडानी समहू की संपत्तियों का राष्ट्रिय करण कर दिया जाए अडानी समहू को वित्तियस सौदो से सम्मन देते एक रिपोर्ट के सामने आने के बाद उसके शेलों में गिरावट के बीच यहाँ पर विवादों का सामना करना पड़ रहा है और संसद में भी पच्छी दलों के द्वारा इस मुद्दे पर हंगामा किया जा रहा है और ऐसे वक्त में बीजेपी के ही नेतास सुबरमणयम स्वामी की यहां मांग भाजबा की मुश्किले बढ़ा सकती है क्योंकि इस समय अडानी के मुद्दे पर भाजबा पूरी तरहें से बैक फुट पर ही नजर आ रही है राहुल गांधी लगातार हमला पर है सरकार पर इस समय की दोस्तों आज की तमाम बेहत बड़ी खबरें मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुचाए अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिगा ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिगा अपने सभी दोस्तों में तकि आप सभी के दोस्त भी इन मुख्य समाचारों को जान सकें वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद